तो भैया बहुत हो गया, बहुत हो गया YouTube, बहुत हो गया इंटरनेट, बहुत हो गया ये स्टैंड अप कॉमेडी के करने के चक्कर में पड़ गए, बहुत हो गया ये रोस्टिंग, बहुत हो गया फनी वीडियोस बनाना, YouTube बहुत हो गया, बस हो गया, ख़त्म। आज के बाद ख़त्म, यूट्यूबर ख़त्म। भाई ये जो पता चला था ना चैनल जैसे हैक हुआ है ना, तब से मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये भाई रिलायबल सोर्स नहीं है। बस अब करेंगे कोई बिजनेस विजनेस और वहाँ से जो पैसे आएंगे उसी से ज़िंदगी चलाएंगे, सुकून करेंगे, ऐशी करेंगे, लाइन थोड़ी चेंज कर लेते हैं, कुछ और कर लेते हैं, आर्ट्स करनी कुछ और कर लेते हैं, लेकिन ये ख़त्म। आज के बाद YouTube की कोई VIDEO नहीं आएगी। ये मैंने फैसला ले लिया था, ये सोचा था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। हाँ ये सोचा था, ये ज़रूर सोचा था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। ये फैसला मेरा बदल गया। ये फैसला मेरा क्यों बदला है उसकी एक वजह है, और उसकी इतनी कोई तगड़ी वजह है मैं आपको क्या बताऊँ, लेकिन बताऊँगा VIDEO, इसलिए बता रहा हूँ, बना रहा हूँ। अच्छा भाई सीन ये हुआ कि ये जब मैंने सोचा तो उन्हीं दिनों अचानक से हसीब का मुझे मैसेज आ गया कि यार एक बंदा है KARACHI में, एक लड़का है, एक छोटा बच्चा है अठारह उन्नीस साल का, AEMASH उसका नाम है, वो CANCER का PATIENT है, उसकी कंडीशन जो है काफ़ी क्रिटिकल है और वो तुमसे मिलना चाहता है। अब सीन ये है कि भाई INDUS HOSPITAL KARACHI में ना जो क्रिटिकल पेशेंट्स होते हैं वहाँ का एक स्टाफ है, कोई डिपार्टमेंट है, वो उन क्रिटिकल पेशेंट्स की विशेस पूरी करते हैं क्योंकि क्रिटिकल कंडीशंस होती हैं। तो वहाँ पे एक शख्स था, एक छोटा बच्चा जो मेरा ब्रो बन गया है, उसका नाम था AEMASH. AEMASH की ये WISH थी कि मैं रज़ा से मिलूँ। अब उसकी डॉक्टर जो है वो परेशान हो गई, उन्होंने कहा ये कौन है, ये कौन सी मखलूक है। उन्होंने जब पता नहीं जाकर सर्च किया होगा, उन्होंने देखा होगा ये कैसा बंदा है यार, इससे क्यों कोई मिलना चाहेगा। लेकिन क्योंकि AEMASH के साथ अपना जिगरी एक दिली ताल्लुक हो गया था, तो उसने कहा भाई मुझे नहीं मिलना शाहरुख खान इमरान हाशमी से, मुझे मिलना है Raza Samo से। अब ये जो उसकी डॉक्टर ने उससे कहा ठीक है मैं अप्रोच करके देखती हूँ वो क्या सीन है। उन्होंने अप्रोच किया हसीब को, हसीब ने कहा मुझे कि भाई मिलो। अब मैं लाहौर बैठा हुआ था, मेरा कोई प्रोग्राम ही नहीं था जाने का KARACHI। मैंने कहा यार दिसंबर में शायद सीन हो तो उन्हों उनको बोलो वेट करें। तो हसीब ने मुझे बोला यार वेट कराना सही नहीं है, मतलब अगर देख ले, अगर तू जा सकता है तो बता दे। फिर ये हो गया, हालत हाल के सबब हालत हाल ही गई थी। आ, सीन कुछ इस तरह हो गया था कि इन्वेस्टमेंट करने के चक्कर में पैसे बहुत कम हो गए थे। तो मैंने कहा यार अब कैसे ये टिकट विकट जहाज़ की कराएंगे, कैसे जाएंगे। लेकिन समथिंग हैपेंड, और वो क्या था, वो ये था कि भाई मेरा KARACHI जाना हो गया काम के सिलसिले में, काम आ गया, काम अभी रिवील नहीं कर सकता, काम आपको बताऊंगा अभी जब वो थोड़ा पक जाए। तो उस काम के सिलसिले में मेरी जो है भाई टिकटें विकटें जहाज़ की ना, ये सारा कुछ आना जाना ये सारा मेरा अरेंज हो गया। AEMASH को तो बताया नहीं था, ये उन्होंने सरप्राइज़ रखा था, उनके डॉक्टर ने सरप्राइज़ रखा कि उसको बताया नहीं था। उसको ये बताया कि अब वो तो मेरे कांटेक्ट में नहीं है, उनको मैंने मैसेज किया उन, लेकिन उनका कोई रिप्लाई शिप्लाई नहीं आया, तो I am really sorry, नहीं हो सकता। अब वो थोड़ा सा डिसअपॉइंट हुआ AEMASH, लेकिन बैकग्राउंड प्लानिंग ये चल रही थी कि मैं KARACHI पहुंच गया था और अब था मेरा दूसरा दिन, और ये वो दिन था जब मैंने जाना था और AEMASH को देना था सरप्राइज़। मैं जैसे ही गया हॉस्पिटल, पहले तो उनका स्टाफ मिला, उन्होंने मुझे पूरा एक्सप्लेन किया कि हम किस तरह ये हॉस्पिटल काम करता है सारा कुछ। कहा ठीक है। फिर उन्होंने मुझे ये बताया कि हम सरप्राइज़ प्लान कर रहे हैं AEMASH के लिए और आपका मुंह हम उनको अचानक से दिखाएंगे। मैं कहा ओह सही है, मैं भी रिएक्शन देखना चाहता था कि कैसा होगा, एक बंदे की इतनी बड़ी WISH है कि मुझसे मिलूँ, मेरे लिए तो ऑनर की बात थी। मैंने कहा था ठीक है। अब उन्होंने क्या किया कि AEMASH अभी अपने घर था या कहीं और था, किसी और जगह था, हॉस्पिटल में था नहीं। उन्होंने मुझे एक जगह बिठा दिया, वो कोई प्ले लैंड टाइप एरिया थी जहाँ पे जो है ना बच्चे खेल रहे होते हैं, कोई लूडो शूडो भी पड़ा हुआ था, इस तरह की चीज़ें पड़ी हुई थी। वहाँ पे उन्होंने मुझे बिठा दिया मास्क वास्क लगा के। मैं इतना अजीब आदमी हॉस्पिटल जा रहा हूँ, मास्क नहीं लगाया हुआ, उधर सारे सब ज़ीरो बन के घूम रहे हैं मॉर्टल कॉम्बैट वाले, मैं जो है कुछ भी नहीं। लेकिन फिर मैंने वो मास्क वहाँ से ख़रीदा, और ये अक्सर लोग होते हैं ना, वो जो मास्क लेके खड़े होते हैं उनको पता होता है आगे मास्क की ज़रूरत है तो ये ले लो यहाँ से तीस रुपये। उनसे मैंने ले लिया मास्क, मैं चला गया हॉस्पिटल। और अब ये सीन था कि उस प्ले लैंड में उन्होंने मुझे बिठा दिया, बिठा दिया, वेट कर रहे, उसकी डॉक्टर भी मेरे सामने, हम वेट कर रहे AEMASH के आने का। और फिर ये हुआ कि AEMASH आया, उसने मुझे देखा। अब मैं जो एक्सपेक्ट कर रहा था रिएक्शन वो तो ऐसा था, ओह MY गॉड, ओह, लेकिन ऐसा नहीं था रिएक्शन। रिएक्शन अंदर में इससे ज़्यादा एक्साइटिंग था, लेकिन बाहर से रिएक्शन मतलब समझ नहीं आ रहा था। AEMASH को स्पीचलेस हो गया था कि वो मैं क्या बोलूँ, मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या बोलूँ, मैं कंफ्यूज हो गया था। सारा कॉन्फिडेंस जो है ना वो करके पंक्चर हो गया, मैं निकल गया, मैं क्या बोलूँ, मैं इतना मैं किसी के लिए मीनिंगफुल हूँ। तो AEMASH को AEMASH को बिठाया और मैं भी बैठा। थोड़ी सी मैंने कहा कैसे हो, उसने कहा ठीक है, ठीक हूँ। पहले वो बात नहीं कर पा रहा था, उसके लिए इतनी बड़ी चीज़ थी, वो बात ही नहीं कर पा रहा था। और थोड़ा सा EMOTIONAL मोमेंट हुआ, थोड़ा सा रोने लग गया।
फिर मैंने कहा अब कोरोना वरोना चल रहा है, हग भी नहीं कर सकते, तो मुझे समझ नहीं है कि अब मैं क्या करूँ। फिर मैंने ब्रो फिस्ट किया, मैंने यूँ किया और उसने करके ब्रो फिस्ट दिया मुझे। मैंने कहा भाई ईजी चैम्पियन है तू भाई, खुल के बोल क्या कहना चाहता है। फिर आहिस्ता आहिस्ता AEMASH जब खुला तो मुझे पता चला वो सत्रह अठारह साल का है लड़का, लेकिन जिस तरह की उसकी बातें, ओ हो हो, जिस तरह की उसकी बातें, मुझे लगता है कि वो बहुत कोई एक्सपीरियंस्ड आदमी है, इतना कुछ सीख लिया उसने ज़िंदगी से। तो उसने मुझे ये बताया, उसने मुझे ये बताया कि भाई मैं आपका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, हर चीज़ मतलब पूरा पूरी शुरू से वीडियोस आपकी सारी फॉलो की हैं, ये वो सारा कुछ। और मैंने उससे कहा चलो वो तो ठीक है, कोई मतलब मैं ही क्यों, लेकिन बाकियों की भी तो तुम वीडियोस देखते होगे, बाकी यूट्यूबर्स भी हैं और फिल्मी स्टार हैं बड़े, मैं ही क्यों। तो तब मुझे उसने छोटा सा एक वाक़या सुनाया, और वो वाक़या ये था कि AEMASH ने मुझे बोला कि कल के दिन मेरा ऑपरेशन होने वाला था और उससे पहले मैं बड़ा डिप्रेस था, मैं बड़ा परेशान था कि यार ये क्या चल रहा है, इतनी कंडीशन मेरी ख़राब चल रही है। उसने मेरी VIDEO देख ली, आ, उसने मेरी एक VIDEO देखी, फिर उसके बाद उसने मेरी दूसरी VIDEO देखी। AEMASH के कहने के मुताबिक उसने कहा मैं वो पूरी रात आपकी वीडियोस देखता रहा हूँ और कहता मैं कमरे में लूट पूट हंसता रहा हूँ, बहुत हंसा हूँ मैं, और वो सारी जो मेरी डिप्रेशन थी और जो परेशानी थी वो सारी चली गई और एक अजीब हिम्मत आ गई, एक मतलब मूड मेरा शिफ्ट हो गया, बेहतर हो गया। और कल को जब मेरा ऑपरेशन हुआ तो मैं परेशान नहीं था और आराम से वो ऑपरेशन हो गया था। तो वो एक रात थी जिसकी वजह से उसका पूरा माइंड शिफ्ट हो गया कि भाई यही बंदा है जिससे मिलना है और किससे नहीं मिलना। और ये जब मैंने सुना, मैं कहो भाई ये क्या हो रहा है, ये जो यूँ आपसे मैं बात कर रहा हूँ, ये माइक लगा के इधर उधर, इसका कोई इतना असर है, ये तो मुझे अंदाज़ा नहीं था। इतना असर है कि मैं किसी की, मैं कहूँ कि नहीं कहूँ, लेकिन हाँ कहूँगा भाई, I believe in myself. मेरे कुछ जुमले, मेरे कुछ लफ्ज़, मेरी कुछ बातें ज़िंदगियाँ बदल रही हैं। उफ, कितनी बड़ी जिम्मेदारी है बॉस। सही कहा था अंकल स्टैनली ने कि भाई with great power comes great responsibility. तो वही मैंने देखा कि भाई मैंने किसी को खुश कर दिया और मुझे सबसे अच्छा कॉम्प्लीमेंट यही लगता है। वैसे तो वो बहुत होते हैं ना, आपकी वो VIDEO में आपने बहुत अच्छी बात की, आपने वो VIDEO में बहुत अच्छी, लेकिन ये जो होता है ना, आपकी वजह से मेरा मूड अच्छा हो गया, मैं परेशान था, आपकी VIDEO देखी मैं ठीक हो गया। ये जो है ना, मैं अगर किसी को यहाँ से यूं करके ले जा रहा हूँ मूड को, ये मेरे लिए विन है भाई, ये मेरे लिए विन है। सब जीत लिया मैंने, अगर मैंने ये कर लिया मैंने सब जीत लिया। स्पेशली हाँ, फिर जब AEMASH से मिला मैं, तब मैंने सोच लिया रज़ा साहब मैं बहुत बड़ा कोई बिजनेसमैन बन जाऊँ, मुझे नहीं पता, बहुत बड़ा डायरेक्टर प्रोड्यूसर बन जाऊँ, बहुत पैसे आ जाएं ज़िंदगी में, जो भी हो जाए, यहाँ इस कुर्सी में बैठ, कुर्सी पे, यहाँ इस कुर्सी पे बैठ के यूं ये माइक लगा के सामने कैमरा रख के छोटी सी लाइट रख के आपसे बात करना मैं छोड़ूंगा ही नहीं।
यानी कि ये यूट्यूबर तो मैं रहूँगा ही रहूँगा। यानी आपको जो हंसाने का काम है बेसिकली वो मैं छोड़ ही नहीं सकता, अब नहीं छोड़ सकता। आफ्टर मीटिंग AEMASH अब तो ये सवाल ही पैदा नहीं हो सकता। तो ये था वाकया, ये हुआ था सीन मेरे साथ, और तब मेरा पूरा माइंड शिफ्ट हो गया। और, और अच्छा हुआ ये खुदा की तरफ से था कि उन्होंने मुझे मिल-, मिलाया एक बंदे से कि भाई देख तेरी बातों की वजह से, तेरी वजह से ये देख क्या हो रहा है, क्या क्या असर पड़ रहे हैं। हंसाने का काम मत छोड़ियो भैया। तो हमने डिसाइड किया नहीं छोड़ना। इस VIDEO से क्या सबक मिलता है मुझे नहीं पता क्या सबक मिलता है। अबे हर VIDEO से क्यों सबक ले रहे हो भाई, मैं इधर उर्दू का टीचर थोड़ी हूँ। देखो भाई AEMASH को आपकी सिंपैथी नहीं चाहिए, he is my champion, he is my bro, वो मेरा चैंपियन है, उसकी सिंपैथी नहीं, दुआएं ज़रूर चाहिए, दुआएं ज़रूर करो AEMASH को, ज़रूर दुआएं करो ताकि वो सेहतियाब हो जाए। उसके बाद मेरी यारी हो गई, दोस्ती हो गई, मैंने उसको व्हाट्सएप का अपना नंबर दे दिया पर्सनल, और उससे मैंने कहा कि भाई वॉइस नोट जब दिल करे फेंक दो, टाइप करने की कोई ज़रूरत नहीं है, टक करो जो दिल करता है बोल के करके भेज दो मेरी तरफ। और यही चल रहा है, हमारी बात बातचीत इसी तरह चल रही है। तो AEMASH को मेरी तरफ से बहुत ज़्यादा प्यार और बहुत दुआएं, और उसने मुझे इतना मोटिवेट कर दिया कि अब मैंने कहा कि भाई let's do it, करते रहना ये काम, ठीक है। ओके भाई, लव you.
इसका मतलब समझे दया।